नमस्कार, मेरा नाम है गौरव और हम बात करेंगे राहुल गांधी के लंदन लेक्चर की। तो लंदन में राहुल गांधी गए थे और वहाँ के एक विश्वविद्यालय में उन्होंने कुछ प्रेजेंटेशन दिया था Bharat के विषय में और जो बातें उन्होंने की उस पर बहुत ज़्यादा आक्रोश देखने को मिल रहा है, खासकर Bharat में ही। तो ये Bharat के नेता हैं और इन्होंने क्या-क्या बातें की थी मैं इसके बारे में बताऊंगा। सबसे पहले मैं इंट्रोड्यूस कर दूं कि राहुल गांधी कौन है। तो राहुल गांधी एक ऐसे पार्टी के उत्तराधिकारी के रूप में जाने जाते हैं जो कि Bharat की सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी है। अब कांग्रेस में इनको उत्तराधिकारी इसीलिए माना जाता है कि कांग्रेस जो है वो जब से Bharat स्वतंत्र हुआ था तब से नेहरू ने उस पर अपना कब्जा जमा लिया था। उसके बाद इंदिरा गांधी ने उसको और मजबूत किया था और उस वजह से वो एक लाइन ही बन गई कि जो Bharat की सबसे पुरानी पार्टी का उत्तराधिकारी होगा या कंट्रोल होगा वो नेहरू गांधी फैमिली के पास ही होगा। तो सोनिया गांधी इससे पहले थी, अब राहुल गांधी हैं और इनको भावी प्रधानमंत्री के रूप में भी देखा जा रहा है। कांग्रेसी जो भी लॉयलिस्ट हैं, उनके समर्थक हैं, उनके सपोर्टर्स हैं उनके द्वारा। तो राहुल गांधी जो है बेसिकली इससे पहले ही उन्होंने 2024 का कैंपेन स्टार्ट कर दिया है और वो कैंपेन था Bharat जोड़ो यात्रा। अब उसका तात्पर्य ये था कि Bharat टूटा हुआ है और एकमात्र जो एक लीडर जो उभर के सामने आ रहा है Bharat को जोड़ने के लिए वो है राहुल गांधी। तो ये सारा एक इंट्रोडक्शन आपके सामने मैंने रखा है। इससे पहले भी 2014 में इनकी मीडिया इनके साथ हमेशा से रही है, बायस है मीडिया में, तो इनको उभरता सितारा तभी भी बताया था, अभी भी बताया है और 2019 में भी बताया था। बार बार हारने के बाद ये हर चुनावी साल इनको उभरता सितारा ही बन बताते हैं। तो पीआर जो एक्शन है इनका वो बहुत स्ट्रांग है। अब ये है राहुल गांधी लंदन में। इससे पहले ये जब Bharat जोड़ो यात्रा कर रहे थे तो इनका गेटअप ये था। अब जब लंदन गए तो ये इनका गेटअप ये हो गया। अगर आपको ज्ञात हो तो कुछ साल पहले ये NarendraModi की सरकार को सूट बूट की सरकार बुलाते थे। आज खुद ही सूट बूट पहुंच पहन के Cambridge University जज business school MBA lecture hall में Bharat के खिलाफ बातें कर रहे हैं। इन्होंने कहा कि Modi blowing my country to smithereens. अब इनका मानना है कि मोदी Bharat के टुकड़े कर रहा है। ठीक है, आप मोदी से आपका विचारधारा में फ़र्क हो, उनके अपोजिट विचारधारा आपकी हो, लेकिन आपके देश के प्रधानमंत्री है और आप अपने ही देश के प्रधानमंत्री के बारे में आप विदेश में ऐसी बातें करते हैं, ये किसी एक नेता के बारे में बात नहीं है, ये आपके देश के प्रधानमंत्री के बारे में। इससे पहले भी अगर कोई मनमोहन सिंह के बारे में BJP से या कोई विपक्ष से बाहर बात करता तो उसके बारे में भी यही बातें कही जाती। आ, इसके साथ ही ये बस अब प्रधानमंत्री या BJP या आरएसएस के बारे में नहीं है, इसके अलावा भी जब भी Rahul Gandhi बातें करते हैं तो ये इनके कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह से Bharat के विरोध में बातें लगती है। कहते हैं कि Bharat में डेमोक्रेसी नहीं है, यहाँ पे जो भी पिलर्स हैं डेमोक्रेसी के वो कॉम्प्रोमाइज़ हो चुके हैं, वो कोलैप्स हो चुके हैं या वो सोल्ड आउट हो चुके हैं। तो चाहे वो न्यायपालिका हो, चाहे संसद हो या फिर मीडिया हो, ये सबको बताते हैं कि ख़त्म हो चुके हैं। अब कहते हैं कि Bharat में विपक्षों को विपक्षियों को बोलने नहीं दिया जाता है, आ, उन पे केसेस चलाए जाते हैं, उन पे जासूसी किया की जाती है। पेगासस का एक जिक्र आता है, ये सारा कुछ बताया। फिर कहते हैं कि आ, जो माइनॉरिटीज़ हैं Bharat में उनको सेकेंड क्लास सिटीजन के तरह ट्रीट किया जाता है, तो माइनॉरिटीज़ पे भी अत्याचार बहुत हो रहे हैं। ये भी एक नैरेटिव बिल्ड किया है। और आप ये ध्यान रखें, ये विदेशी धरती पे ये सारी बातें कर रहे हैं। उसके साथ ही बोलते हैं जब जम्मू कश्मीर की बात आई तो कहते हैं कि जम्मू कश्मीर में हिंसा और ज़्यादा बढ़ चुकी है 370 हटने के बाद। उसके बाद कहते हैं कि जम्मू कश्मीर की पुलिस पूरी तरह से कोलैप्स कर चुकी है और जो सिक्योरिटी के इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी हतोत्साहित है, तो बहुत ख़राब हालत है जम्मू कश्मीर की। ये अपने आप को भावी प्रधानमंत्री बताने वाला एक नेता कह रहा है विदेशी धरती पे। और कहते हैं कि Bharat में आप निवेश ना करें क्योंकि Bharat में जो लोकतंत्र है वो तो समाप्त हो चुका है, तो आपके निवेश जो है वो डूब जाएंगे। अब ये फिर अगर अभी इसको मैं चाइना से कंपेयर करूं, मतलब जब ये चाइना के बारे में बातें करते हैं तो चाइना के बारे में इनका कथन ये होता है, at Cambridge Rahul Gandhi heaps praise on aspiring super power China. और बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना का एक प्रोजेक्ट है उसके बारे में भी ये अच्छी बातें करते हैं। अब चाइना के बारे में इन्होंने और बातें क्या कही है कि ये कहते हैं कि चाइना में सद्भाव है, चाइना में फ्रेंडशिप है और चाइना की ग्रोथ आगे बहुत ज़्यादा होगी। चाइना एक राष्ट्र है। ये चाइना के बारे में बातें कर रहे हैं और Bharat को कहते हैं कि Bharat एक राष्ट्र है ही नहीं। तो चाइना सद्भाव मित्रता वाला एक राष्ट्र है, Bharat नहीं है। Bharat एक संघ है जो कुछ एक राज्य जो है उन्होंने एक डॉक्यूमेंट पे एक समझौते के तहत हस्ताक्षर किए हैं और Bharat इसीलिए एक राष्ट्र नहीं होके एक संघ बना। जैसे कि यूरोपियन संघ में बहुत सारे देश जो हैं उन्होंने एक समझौते पे हस्ताक्षर किए हैं और इसीलिए वो यूरोपियन संघ कहलाता है। तो आप समझ लें कि चाइना में इनको डेमोक्रेसी के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती है। वहाँ पे जो वहाँ के माइनॉरिटीज़ हैं जैसे उइगर मुस्लिम, उनके बारे में भी ये कभी बातें नहीं करेंगे, लेकिन वहाँ पे सब कुछ अच्छा है Rahul Gandhi के मुताबिक। वहाँ तानाशाही भी नहीं है, जैसे मोदी आ, के बारे में कहते हैं कि मोदी तानाशाह हो चुके हैं। तो शी जिनपिंग ने जो चाइना की वन पार्टी रूल थी उसको बदल के वन मैन रूल बना दिया है वहाँ के कानून में संशोधन करके, उसको भी Rahul Gandhi कभी कुछ उसके बारे में नहीं कहते हैं। तो यही कंपैरिजन है कि आप एक नेता के बारे में, अपने उसके पार्टी के बारे में या उसके ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अगर कहें तो विदेशी धरती पे ये भी समझ में आता है, लेकिन अपने देश के बारे में अब इसका और आगे जो कहें सिलसिला यही ख़त्म नहीं होता है। Rahul Gandhi ने जो ब्लंडर किया है वो ब्लंडर पे ब्लंडर है। ये जो आपको फ्रेम में एक इंसान दिख रहा है Rahul Gandhi के पीछे, ये असल में पाकिस्तानी है जिसका नाम है कमाल मुनीर और ये वाइस चांसलर है जिसने ये ऑर्गेनाइज किया है पूरा इवेंट। तो इसके इवेंट ऑर्गेनाइजेशन में ऑर्गेनाइज करने पे Rahul Gandhi वहाँ पे Bharat के खिलाफ बातें कर रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि क्या किस तरह की प्लानिंग हुई है। अब अगला इनका ब्लंडर जो कहें तो वो है ये Rahul Gandhi ने वहाँ पे कोई इंटरव्यू दिया उसी जगह पे और ये कहते हैं कि Bharat में फॉरेन फोर्सेस का इंटरवेंशन होना चाहिए ता, ताकि यहाँ पे डेमोक्रेसी बचाई जा सके। तो इसमें अमेरिका को ये बुलाते हैं या यूरोपियन देशों को, जो पश्चिमी यूरोपियन देश हैं खासकर, उनको बुलाते हैं कि आप Bharat में इंटरवीन करें और यहाँ की सरकार जो है उनको पनिश करें या कुछ करें जिसके कारण Bharat में डेमोक्रेसी को फिर से बहाल किया जा सके। तो ये बहाली जो वाली बात है ये कहीं आपने और भी सुनी होगी और आपने ज़रूर ये सुना है कुछ ही दिन पहले इस बंदे के मुंह से। ये है जॉर्ज सोरोस। ये अमेरिका का बहुत बड़ा अरबपति बिजनेसमैन है। इसका झुकाव पॉलिटिक्स में बहुत ज़्यादा है। अब जो अमेरिका या वेस्ट की जो गवर्नमेंट्स होती है, उनके पास उतना पावर नहीं होता। पावर इन जैसे लोगों के पास होता है, क्योंकि इनके पास ही जो इन्फ्लुएंस है, चाहे ये जॉर्ज सोरोस हो या और भी बैंकर्स हैं, वहाँ पे कॉरपोरेट के जो लोग हैं, उनका वहाँ के देश के पॉलिसीज़ पे इन्फ्लुएंस रहता है। तो इनके ये भी जब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे भाषण दे रहा था तो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद जो अडानी का भाव में तेज़ी से गिरावट देखने को मिली तो ये बहुत खुश था। इसके मुताबिक अडानी अगर नीचे गिरता है तो इसके कारण भारतीय अर्थव्यवस्था में भी कुछ भयंकर तब्दीली आने की बात है और उसके कारण NarendraModi को भी अफेक्ट होगा कि उस, उनकी जो पकड़ है पावर पे वो लूज होगी। ये और इससे होगा क्या कि Bharat में लोकतंत्र फिर से बहाल हो जाएगा। तो ये सब कुछ NarendraModi के आगे पीछे क्यों घूम रहा है? अब बात ऐसी है कि NarendraModi जो है वो राष्ट्रवादी माने जाते हैं। हिंदू नेशनलिस्ट उसको कहा जाता है पश्चिमी देशों में। और इस वजह से आज NarendraModi के पॉलिसीज़ के तहत Bharat एक ऐसे मुकाम पे है कि हम यहाँ पे G20 करवा रहे हैं, जिसमें दुनिया के सबसे बड़े, सबसे ताकतवर देश Bharat में आके मीट करते हैं। यहाँ पे अमेरिका और रूस लड़ाई ना करके हाथ मिला रहा है जो कि और देशों में देखने को नहीं मिलता। तो इसीलिए Bharat की स्टैचर जो है वो काफ़ी बढ़ गई है। अमेरिका पश्चिमी देश बोलते हैं Bharat को कि आप रूस से अपना जो अपनी मित्रता है वो ख़त्म करें, लेकिन Bharat उनकी नहीं सुनता है। आ, तो इस वजह से Bharat का अब जो एक वर्चस्व है, चाइना को भी आँखें दिखा रहा है बॉर्डर पे, तो वो वर्चस्व के कारण ही जो NarendraModi इन देशों का के आँखों का कांटा बन चुके हैं। अब इसके पीछे के कारण क्या है? तो ये द्वितीय विश्व युद्ध से ही हम देखने वाली बात है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद दो धड़े बने थे विश्व के। एक पूर्वी ब्लॉक जिसको सोवियत यूनियन लीड करता था, एक पश्चिमी ब्लॉक जिसको अमेरिका लीड करता था। अब इन दोनों के बीच में भी शीत युद्ध चला ये देखने के लिए कि विश्व पे किसका अधिकार होगा, किसका कंट्रोल होगा। लेकिन सोवियत यूनियन के टूटने के बाद ये एक एकत्र जो राज्य है वो पश्चिमी देशों के पास ही चला गया और उनके बाद उनका जो इंटेंट था वो सिंपल या नोबल इंटेंट नहीं था। जब वो कहते हैं कि हम डेमोक्रेसी आपके यहाँ लाना चाहते हैं, आ, ये इंटेंट ऐसा है कि पश्चिमी देश अपने आप को सिविलाइजेशन का सबसे ऊपर का मतलब पिरामिड के सबसे टॉप पे अपने आप को देखते हैं और पूरे विश्व को जितने भी जो फर्स्ट वर्ल्ड अपने आप को मानते हैं और पूरे विश्व में वो अपना पॉलिसी, अपनी मानसिकता, अपनी आइडियोलॉजी इस्टेब्लिश करना चाहते हैं, अपना सिस्टम इस्टेब्लिश करना चाहते हैं और उसके जो इस्टेब्लिश करने के तरीके हैं वो भी बहुत नोबेल नहीं है, बहुत अच्छे नहीं है। वो आपको चाहे फाइनेंशियल पनिशमेंट के तहत आपकी सरकारें चेंज करके, आपके रूलिंग क्लास को चेंज करके वो इम्प्लीमेंट करेंगे या फिर डायरेक्ट मिलिट्री इंटरवेंशन के तहत। तो इस तरह बहुत एग्जाम्पल है आपकी सीरिया, लीबिया, उसके बाद Afghanistan, Iraq, Yemen, Somalia, Sudan, Vietnam, उसके बाद ईरान, इस इस तरह के देशों पे इन्होंने डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे में वहाँ की सरकारें बदलने की कोशिश की है। वहाँ पे कुछ इस तरह के दंगे फसाद करने की कोशिश की है और ये Bharat में भी कर रहे हैं। लेकिन Bharat बहुत बड़ा है तो वो जो इफ़ेक्ट होता है छोटे देशों पे जैसे सीरिया में, वो इफ़ेक्ट Bharat पे नहीं देखने को मिलेगा। लेकिन इन्होंने कोशिशें जारी रखी हैं और राहुल गांधी जो चाहते हैं उनका क्या उद्देश्य है? तो राहुल गांधी का उद्देश्य है कि Bharat जैसा भी रहे, चाहे यहाँ पे कितनी भी पॉवर्टी रहे, यहाँ पे Bharat कमज़ोर रहे, दूसरे पे डिपेंड रहे, लेकिन मेरी जो गवर्नमेंट है, मेरी जो प्रधानमंत्री के ऊपर मेरा अधिकार है वो कायम रहे। तो वो पहले भी हमने देखा जवाहर जवाहरलाल नेहरू के समय से ही वो ब्रिटिश के बहुत प्यारे थे। उसके बाद जो आ, सोनिया गा सॉरी इंदिरा गांधी थी, वो भी आ, आपकी जो आ, कहें केजीबी सोवियत यूनियन की वो बहुत प्यारी थी और केजीबी का एक तरह से कंट्रोल हो चुका था भारतीय डोमेस्टिक पॉलिसीज़ पे। उसी तरह सोनिया गांधी के समय भी यूरोपियन देश और बाकी देशों के साथ बहुत ज़्यादा इनका झुकाव देखने को मिलता था। उसी तरह अब जो है राहुल गांधी भी चाहते हैं कि मुझे प्रधानमंत्री का पद मिले और जो फॉरेन इंटरफेरेंस है वो चलती रहे, उनसे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यही एक मुद्दा है, एक इंटेंट है राहुल गांधी का। अब जो इसके मोदी को गिराने के पीछे और क्या-क्या कोशिशें चल रही है, तो एक तो आपको पता ही होगा कि भीमा कोरेगांव वाला जो मामला चला था वो भी इसी तरह के एनजीओ को पैसा देते हैं, जॉर्ज सोरोस टाइप के जो बिजनेसमैन हैं, फिर वो शाहीन बाग करवाते हैं, फिर चाहे वो खालिस्तानी दंगे करवाते हैं किसान आंदोलन के नाम पे, या फिर अभी हाल फिलहाल ही अडानी वाला जो केस हुआ था उस तरह की चीज़ें करवाते हैं। और उसके अलावा ये आप देखें तो आपको ये एक वीडियो से लिया गया है जिसमें ये देख सकते हैं, child marriage, Indian Christian facing state sponsor terrorism, India shun religious extremism, India no to terror attack on minorities. तो ये इस तरह के प्रोपेगेंडा वाले स्टॉप बर्निंग इंडियन क्रिश्चियन, अब पता नहीं कौन से क्रिश्चियन को Bharat में जलाया जा रहा है, इस तरह के जो है पोस्टर्स वो देखने को मिले हैं। और ये पोस्टर जो है वो बेसिकली एक वीडियो से ली गई है जो कि एक आ, महिला स्टूडेंट जो स्विट्ज़रलैंड में पढ़ती है उनके वीडियो, उनका वीडियो है ये। तो ये आप देख सकते हैं स्विट्ज़रलैंड का ये इलाका है और जेनेवा इस शहर का नाम है, उसी के एक मेन चौराहे पे जहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है, उसके बाद यूनाइटेड नेशंस का ऑफिस है ये वाला, और वहीं पे इस तरह के पोस्टर्स नज़र आ रहे हैं। तो ये पूरा एक सिलसिला चल रहा है भारतीय सरकार को डिस्क्रेडिट करने का, उनको एक तानाशाह, एक ख़राब रूप में दिखाने का, ताकि जो हमारे अपने देश के जो जनता है वो मिसगाइड हो जाए और फिर उनको वोट से निकाल दे और राहुल गांधी जैसे को वोट कर दे। तो ये पूरा एक सिलसिला चल रहा है और बहुत पहले से चला आ रहा है। एक समय आपको ज्ञात होगा कि NarendraModi को बैन कर दिया था अमेरिका में इंटर होने से, फिर और भी चर्चाएं चली थी जिसपे NarendraModi के ऊपर ये ह्यूमैनिटी के ऊपर केसेस चलाने की बात करी जा रही थी। ये सारा कुछ देखने को मिला है। अब देखते हैं कि 2024 में क्या हमारी जनता उस सरकार के को फेथ पे फेथ रखती है जो आ, हमारे लिए इतना, Bharat के लिए कम से कम हित वाले काम कर रहा है। और Bharat के लिए अगर कोई हित वाले काम करेगा तो वो ऑटोमेटिकली उनके नागरिकों को भी पॉजिटिवली अफेक्ट करेगा। तो या फिर आप वही नेहरू गांधी वाला जो चला आ रहा है जिसमें अभी भी वो गरीबी हटाओ वाला स्लोगन मात्र यूज करते हैं, लेकिन कभी उन्होंने गरीबी हटाने की कोशिश नहीं की है, तो वही चलता आएगा। तो यही मैं आपके सामने कुछ पॉइंट्स रखना चाह रहा था। आपको मेरे पॉइंट्स कैसे लगे, अपने विचार मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। साथ में मेरे ट्विटर पे भी जुड़े और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगली बार फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद।